Hello guys, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal. I am Sandeep Vishwakarma, BTech from Aligarh Muslim University in Electronics Department. Actually आज की वीडियो उन सबके लिए है जो बहुत ही कम पैसे में btech करना चाहते हैं, उन सबके लिए भी है जिनका इलेवेंथ और ट्वेल्थ खराब हो गया और लग रहा है कि हम आई I T JEE crack नहीं कर पाएंगे, मेरे लिए क्या कोई सबस्टिट्यूट है, या फिर उन सबके लिए है जो गवर्नमेंट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और उन्हें कोई ऐसा सस्ता सा कॉलेज चाहिए अच्छा, जो बढ़िया फैसिलिटीज प्रोवाइड करे और कम पैसे में इंजीनियर बना दे। इन सब बातों पे हम डिस्कस करेंगे। Actually today I am going to discuss about Aligarh Muslim University AMU BTech के बारे में मैं डिस्कशन करूंगा, सब कुछ A to Z, admission process से लेकर प्लेसमेंट और कट ऑफ तक। यहां आने के बाद तुम्हें क्या-क्या चीजें मिलने वाली हैं सब मैं तुम्हें बता दूंगा। अगर तुम amu btech में इंटरेस्टेड हो, एएमयू से btech में इंटरेस्टेड हो ना, तो ये वीडियो, इस वीडियो को देखने के बाद कहीं किसी के वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे लोगों का कहना है कि amu btech की तैयारी ऐसे करनी चाहिए, वैसी करनी चाहिए, जेईई मेन वाले आराम से कर लेते हैं, अगर तुम जेईई मेन की नहीं कर रहे हो तो amu btech में तुम्हारा नहीं हो पाएगा। ये सब एक तरीके का फर्जीवाड़ा है। रियलिटी कौन जानता है? ये रियलिटी वो जानता है जो इस पे बहुत सालों से काम कर रहा है, रिसर्च कर रहा है। एग्जैक्टली मसला ये है कि मैं ऐसे ये सब नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। मैंने ला-, स-, मैं, मैंने मतलब सैकड़ों बच्चों के एडमिशंस amu btech में कराए हैं, मैंने उनके एग्जाम्स को क्वालिफाई कराया है। मैं दो तीन साल से इस पर काम कर रहा हूं, उन सारे बच्चों के लिए काम कर रहा हूं जिनसे आई I T JEE clear नहीं होता है, उनके लिए मैं कॉलेजेस सजेस्ट करता हूं और बहुत सारे को-, बहुत सारे उनमें से बच्चे आराम से कम रैंक पे भी अपना सेटल हो जाते हैं। बट कोई बात नहीं, आज की जो वीडियो है इसको तुम डिटेल में समझो। बहुत सारे लोगों का कहना है, बहुत सारी ये बातें अभी चल रही हैं, तुम्हारे मन में भी डाउट है कि जिस तरीके से जामिया मिलिया इस्लामिया न्यू, न्यू दिल्ली ने अपने btech को जेईई मेन से कर दिया, क्या एएमयू भी जेईई मेन से एडमिशन देगा? पहला डाउट तो ये है। दूसरा डाउट कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जब से सीयूईटी आया है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, तो हर यूनिवर्सिटी अपने एग्जाम कंडक्ट खुद कंडक्ट कराने के बजाय सीयूईटी के थ्रू एडमिशन ले रही है, तो क्या एएमयू में बी, एएमयू के btech में एडमिशन सीयू के, सीयूईटी के थ्रू होगा? ये भी बहुत बड़ा मेजर डाउट था और ये सारे डाउट्स इस लेक्चर में मैं तुम्हारा क्लियर कर दूंगा। एक्चुअली मसला ऐसा है कि देखो, जामिया ने भले अपना जेईई मेन से दे दिया, पर एएमयू जेईई मेन से नहीं देगा एडमिशन इस बार भी, और ना ही ये सीयूईटी से देगा। तुम्हें क्या लगता है, जब एएमयू ने अपने बीएससी जैसे कोर्स को नहीं दिया तो इतना प्रीमियम कोर्स btech सीयूईटी को दे देगा? कभी नहीं, नेवर। अब देखो ध्यान से मामला समझो।
एएमयू में जो एडमिशन होगा btech में, वो एएमयू ट्रिपल ई के थ्रू ही होगा, जैसा कि हर साल आता रहता है, और ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है। अगर इसमें कोई भी गड़बड़ी हुई तो मैं खुद यहीं आके तुम्हें वीडियो बना के समझा दूंगा। एग्जाम डेट क्या है, देखो हर अभी तुम इंटरनेट पे डालो amu btech का एग्जाम, एग्जाम डेट निकल के आएगा अगस्त सितंबर अक्टूबर, जो कि फर्जी है, बहुत फर्जी है। इंटरनेट पे आधी चीजें तो फर्जी हैं, तो तुम्हें आना चाहिए डिफरेंस करना कि which is right and which is wrong. बहुत सारी चीजें गलत सलत पड़ी हुई हैं, उनके चक्कर में कभी नहीं पड़ना। अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर तक में एग्जाम हुआ था, उसके पीछे का रीजन था कोविड नाइनटीन। बट अभी जहां जहां तक हमारी प्रोफेसर सारे लोगों से बात हुई, सबका यही कहना था कि अब चीजें पहले जैसी हो जाएंगी। जैसे पहले अप्रैल मई में एग्जाम होता था, इस बार भी अप्रैल मई में ही एग्जाम होगा। लेट क्यों करें, अब तो कोविड भी चला गया। जी जेईई मेंस और एडवांस नीट तक के एग्जाम्स लेट हुए थे, तो एएमयू क्यों नहीं लेट होता? बट अब वैसा मामला नहीं है। अब जो तुम्हारा एग्जाम है अप्रैल मई में ही होगा। तो जो लोग अभी सोए हुए हैं कि हम बाद में एएमयू की तैयारी कर लेंगे, तो तुम इसके भरोसे अगर रहे तो डूब गया एक साल। तुम लिख के ले लो, अगर तुम अभी नहीं जागरूक हुए, अभी नहीं जागे तो नहीं हो पाएगा एडमिशन। दूसरी बात, online form जो है फेब या मार्च के मंथ में आ जाएगा, ठीक है, इसके लिए तुम्हें इसका ध्यान रखना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया amu btech में जाने के लिए जो होती है दैट इज ट्वेल्थ, आपके 50% एग्रीगेट होने चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और इंग्लिश में, ठीक है, या फिर आप डिप्लोमा होने चाहिए, 50% मार्क्स आपके डिप्लोमा में होने चाहिए। लेकिन हर एक डिप्लोमा वाला नहीं भर सकता। तुम जामिया से डिप्लोमा हो तो ऐसा नहीं है कि तुम भर लोगे, सिर्फ एएमयू के डिप्लोमा वाले ही btech में एडमिशन ले सकते हैं, अदरवाइज आप ट्वेल्थ होने ही चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना। एज का भी क्राइटेरिया है कि आपका एज 24 ईयर से लेस होना चाहिए अगर आप amu btech में आना चाहते हो तो। अच्छा, कई बच्चे पूछते हैं कि भैया जैसे हम जेईई मेन सिर्फ 3 बार दे सकते हैं, जेईई एडवांस 2 बार दे सकते हैं, तो एएमयू कितनी बार दे सकते हैं? तो एएमयू तुम जितनी बार चाहो उतनी बार दे सकते हो, बस तुम्हारी एज 24 ईयर से कम नहीं होनी चाहिए। सिलेबस क्या आता है? सिलेबस वही है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ जेईई जैसा सिलेबस है, जिसमें फिजिक्स के 50 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन, मैथ्स के 50 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब देखो, एक बात मैं यहां जरूर मेंशन करना चाहूंगा, देखो अगर तुम्हारी जेईई की तैयारी तगड़ी चल रही है तो तुम्हें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, you can cover the AMU, AMU triple E के पेपर को आराम से तुम हैंडल कर सकते हो। बट अगर तुम्हें लग रहा है कि जेईई में तुम्हारा नहीं हो पा रहा है अच्छा, तो तुम्हें जेईई की तैयारी करने के बजाय, अगर तुम एएमयू में इंटरेस्टेड हो तो तुम्हें जेईई की तैयारी करने के बजाय एएमयू के किसी स्पेशल कोचिंग में जाना चाहिए, स्पेशली एएमयू की तैयारी करनी चाहिए। क्योंकि देखो जेईई में क्या है ना, 75 क्वेश्चन होते हैं, और कितने मार्क्स के? तीन घंटे में पचहत्तर क्वेश्चन होते हैं, थ्री आवर में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होते हैं। और यहाँ पे क्या है, डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं थ्री आवर में। तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा है, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या है, कम है। तो यहाँ पे जो नंबर, जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो बहुत डेप्थ में जाके पूछे जाते हैं। अब तुम जेई की तैयारी कर रहे हो और तुम्हारे पास सरफेस नॉलेज है तो जेई नहीं क्लियर होगा, ये ध्यान रखना। तो जेई के लिए जो भी कोचिंगें पढ़ाती हैं बहुत डेप्थ में पढ़ाती हैं, उतने की amu btech में जरूरत भी नहीं है। तो तुम हमेशा ऐसे, अगर एएमयू में, में तुम एएमयू के लिए स्पेशली इंटरेस्टेड हो तो ऐसी कोचिंग को ढूंढो जो स्पेशली अपना कंटेंट एएमयू के लिए डिजाइन की, की हो। क्योंकि यहां पर मसला ये होगा कि यहां पे ना उन्हें पता है कि किस तरीके से सरफेस को पूरा तुम्हें देना है ताकि तुम एएमयू को क्लियर कर पाओ, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं, ये ध्यान रखना। और उसी के लिए एएमयू के ही जो एलुमिनाइज हैं, एएमयू के जो सीनियर स्टूडेंट हैं, उन्होंने स्टार्ट किया एक ऑनलाइन कोर्स। कहीं का भी बच्चा पढ़ सकता है, कश्मीर का, बिहार का, हर एक बच्चा पढ़ सकता है, अलीगढ़ का ही नहीं। और अलीगढ़ में सबसे बढ़िया रिजल्ट हमारा है ऑनलाइन मैनर में, तुम देख सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, अगर तुम इंटरेस्टेड होगे तो तुम उसे ज्वाइन कर सकते हो। डेमो वीडियोस देखो, google form भरो, हमसे सजेशन ले सकते हो, उसमें कोई मसला नहीं है। हमारा कोर्स मैं खुद कह रहा हूं amu btech के लिए परफेक्ट है। ऐसा डिजाइन ही किया गया है कि ये amu btech में, तो amu btech को क्लियर करने में तुम्हारा रास्ता बहुत आसान कर देगा। हमने fourteen rank, eighteen rank, forty five rank ऐसे ही नहीं दिया है, छह महीने के कोर्स में कोई भी नहीं दे सकता है, पर हमारी टीम ने दिया है। इसका मतलब साफ है कि हम लोगों ने कंटेंट को ऐसे डिजाइन किया है, किसी चैप्टर को चार लेक्चर में कैसे देना है ये हमारे टीचर्स को पता है, तो तुम इसकी चिंता मत करो, ठीक है। अब देखो बुक्स कौन कौन से तुम ले सकते हो, तो फिजिक्स के लिए तुम डीसी पांडे लगाओ, एससीबी लगाओ, एस, या फिर तुम हमारे मटेरियल्स को लगा लो, हमारे मटेरियल सफिशियंट है, तुम कोई भी लगाओ ये तुम्हारी मर्जी होती है। केमिस्ट्री के लिए एनसीईआरटी लगा लो, मैथ्स के लिए आरडी शर्मा का ऑब्जेक्टिव लगा लो, या हमारे कोचिंग मटेरियल को तुम लगा रहे हो तो कोई भी कुछ अलग से लगाने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं ब्रांचेज कौन सी हैं, तो CS, electronics, electrical, mechanical, civil और केमिकल, ये सारी ब्रांचेज हैं, जिसमें से सीएस का ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का प्लेसमेंट है, ईसी का भी बढ़िया प्लेसमेंट है क्योंकि मैं खुद इलेक्ट्रॉनिक्स से हूं तो ये सब हम देखते रहते हैं। Electrical, mechanical, civil, chemical, even petro तक की कंपनियां आई थी और बहुत सारी कंपनियां आई थी, ऐसा नहीं कि एक दो आई थी। साथ में देखो फूड का जो प्लेसमेंट है, अभी तो फूड का एक भी बैच ही नहीं निकला है, ये दो साल हुआ अभी इसको आए, इसको भी दो साल हुआ और अभी इसको आए एक साल हुआ, तो ये बहुत नए ब्रांचेज हैं। इस इनकी फीस ज्यादा है, देखो इन सारी की फीस बाईस हजार मतलब इक्कीस हजार समथिंग है फर्स्ट ईयर में, क्योंकि इसमें हॉस्टल और कॉशन मनी सब कुछ इंक्लूडेड रहता है, इसलिए फर्स्ट ईयर में बाईस हजार पड़ता है। लेकिन अगर तुम सेकेंड ईयर में आओगे तो ये आठ हजार फीस हो जाती है। लेकिन फूड एआई का सबसे ज्यादा है, दैट इज सिक्सटी फोर के, सिक्सटी फोर के इसकी फीस है एक साल की, जिसमें ऐसे हॉस्टल इंक्लूडेड है। फूड भी चालीस तीस हजार के आसपास है और ईवी भी तीस पैंतीस हजार के आसपास है, मतलब ठीक है, फिर भी अदर कॉलेज से कंपेयर करो तो बहुत कम फीस है।
अब देखो टोटल सीट इसमें 425 है और यहाँ एडमिशन मिलना बड़ी आसान है। अगर तुमने थोड़ा सा छह महीना भी अब से भी लग के पढ़ना स्टार्ट कर दिया ना तो आराम से तुम्हारा एमयू में एडमिशन हो जाएगा, इसको कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन तुम्हें रेगुलरली पढ़ना पड़ेगा। हमने देखा है कितना ईजी है। अब रिजर्वेशन और कट ऑफ की बात कर लेते हैं, जो पूरे YouTube पे कहीं पे भी नहीं है, अच्छे तरीके से। देखो इसमें जो रिजर्वेशन है दो तरीके का है, एक तो इंटरनल और दूसरा एक्सटर्नल। जो इंटरनल बच्चे हैं ये वो हैं जो यहीं से ट्वेल्थ किए हुए हैं या डिप्लोमा किए हुए हैं। एक्सटर्नल कोई भी हो सकता है, कोई भी भर सकता है, तुम चाहे जिस भी जाति धर्म, चाहे तुम जहां से भी हो, उससे कोई मतलब नहीं है, तुम आके आराम से एमयू में पढ़ सकते हो। मैं इस बात को क्लियरली तुम्हें बता रहा हूं, ठीक है। और जाति और धर्म के आधार पे कोई भी, अ, मतलब धर्म के आधार पे कोई भी यहाँ पे रिजर्वेशन नहीं है, तो तुम चिंता मत करो। अच्छा अब बात कर लेते हैं और किसका किसका रिजर्वेशन है भैया। ओबीसी का रिजर्वेशन है, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस इनका भी रिजर्वेशन है, हालांकि लोगों को पता नहीं है। एक बात ध्यान रखना, सीए जो चाइल्ड ऑफ एलुमनाई है, चाइल्ड ऑफ एम्प्लाई है, इनका बहुत अच्छा खासा रिजर्वेशन है, बहुत फायदे में लोग रहते हैं। तो अगर तुम इस कैटेगरी में आते हो तो डेफिनेटली एमयू की प्रिपरेशन कर सकते हो। डिस्टेंस कोटा, डिस्टेंस कोटा भी यहाँ पे लगता है। डिस्टेंस कोटा मतलब क्या, जैसे मान लो यूपी में कॉलेज है, तुम महाराष्ट्र से हो, तुम्हारी बस जो तुम्हारा जो, जो तुम्हारी स्टेट की सीमा है यूपी से नहीं मिलनी चाहिए, अगर नहीं मिल रही है तो तुम डिस्टेंस कोटा के लिए एलिजिबल हो और बहुत सस्ते में उनका एडमिशन हो जाता है, क्योंकि डिस्टेंस कोटा के बारे में लोगों को पता ही नहीं है। तुम कश्मीर से हो तो आराम से तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा, चिंता वाली बात नहीं है। एनसीसी इन सब के भी रिजर्वेशन है। अब बात आती है भैया अगर मुझे कंप्यूटर इंजीनियर, कंप्यूटर साइंस से यहाँ btech करना हो तो कितने मार्क्स लेके आने पड़ेंगे? तो एक्सटर्नल को एटलीस्ट 70 टू 75 मार्क्स लेके आने ही पड़ते हैं, और अगर तुम इंटरनल हो तो 65 प्लस ही का उम्मीद रखो, तब तुम्हारा आराम से कंप्यूटर साइंस मिलने की पूरी संभावना रहेगी। लेकिन एक बात ध्यान रखना, किसी भी एग्जाम को समझने के लिए इस बात को नोट कर लो, उसका जो प्रीवियस ईयर का पेपर है उसको समझना बहुत जरूरी है। लेकिन पूरे मार्केट में एएमयू का पीवाईक्यूज जो मिलता है वो होल सिलेबस का मिलता है, मतलब ईयर वाइज मिलता है, चैप्टर वाइज नहीं मिलता है। बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। लेकिन हम सारे लोगों ने stbg के पूरे टीम ने क्या किया, एक लेकर हम लोगों ने सोचा कि यार ईयर वाइज तो बच्चे लगा नहीं पाएंगे, और जब पीवाईक्यू ही नहीं लगा पाएंगे तो उन्हें समझ में ही नहीं आएगा कि एग्जाम का पैटर्न क्या है, किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्योंकि ईयर वाइज लगाया तब जाता है जब एग्जाम नजदीक हो, एक महीना बचा हो और तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट हो चुका हो। जब तुम्हारा सिलेबस ही नहीं कंप्लीट है तो ईयर वाइज लगा के क्या करोगे? इसके लिए हमने लॉन्च किया है चैप्टर वाइज पीवाईक्यू। डिस्क्रिप्शन में हमने एक डेमो दिया हुआ है, तुम उसको देखना कैसा है कैसा नहीं है उसके बारे में बताना, और चाहिए होगा तो तुम google form भर देना। तो हमने चैप्टर वाइज पीवाईक्यू दिया, वो बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारा। लगभग लगभग 2008 से लेके 2021 तक के सारे के सारे पीवाईक्यूज हैं। उससे तुम्हारा फायदा ये होगा कि तुम्हें पता चल जाएगा कि एनएलएम से किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन से कैसे क्वेश्चन आते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से कैसे सवाल पूछा जाता है, और एक क्वेश्चन रिपीट करता है। अच्छी बात यह है कि एमयू क्वेश्चन क्या करता है, रिपीट करता है, तो आ, तुम उसको जरूर ले लो। और दूसरी बात, अगर तुम्हें amu btech की अच्छे से प्रिपरेशन करनी है तो हमारी डेडिकेटेड कोचिंग है जो कि one of the best coaching है अलीगढ़ में ऑनलाइन मोड में, तो तुम इसे जरूर ज्वाइन करो, क्योंकि हमारा सिलेबस, हमारा सब कुछ डिजाइंड है amu btech के लिए। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर तुम्हें वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करो, हमेशा फायदे में रहोगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।